नमस्कार, स्वागत है आप सभी का TNP News के खास प्रोग्राम अपना उत्तर प्रदेश में और मैं हूं आपके साथ मिशा सिंह। उत्तर प्रदेश में होने वाले नगर निकाय चुनाव को लेकर सीटों के आरक्षण की लिस्ट जारी हो चुकी है। इसी बीच यूपी के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने बड़ा दावा किया है। यूपी निकाय चुनाव पर डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी निकाय चुनाव हो, विधानसभा के चुनाव या कोई अन्य चुनाव हो, उसकी तैयारी पहले से करती है। इस चुनाव की तैयारी एक साल पहले से चल रही है। निकाय के जो मतदान केंद्र है वो अलग प्रकार के होते हैं, लेकिन लोगों को बीजेपी पर भरोसा है, ना सपा पर, ना बसपा पर, ना कांग्रेस पर भरोसा है। उन्हें केवल और केवल बीजेपी पर भरोसा है। इसीलिए निकाय चुनाव में बीजेपी अधिक सफलता हासिल करेगी। तो कानपुर में बांस मंडी स्थित रेडीमेड मार्केट में गुरुवार रात को भीषण आग लग गई। यह आग इतनी भयानक थी कि दूर दूर तक आग की लपटें देखी जा सकती थी। इसकी चपेट में आसपास के कई टावर भी आ गए और सैकड़ों दुकानें जलकर खाक हो गई है। इस आग में व्यापारियों को करोड़ों रुपयों का नुकसान हो गया है, जिसे लेकर समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव की प्रतिक्रिया भी सामने आई है। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कानपुर बांस मंडी में लगी आग में हुए नुकसान का मुआवजा देने की मांग की है। अखिलेश यादव ने सरकार से मांग की इस आग में हुए नुकसान का तत्काल आंकलन किया जाए और व्यापारियों को जो नुकसान हुआ है उसके लिए उन्हें मुआवजा दिया जाए। अखिलेश यादव ने ट्वीट किया कि कानपुर कपड़ा मंडी में लगी आग पहले से ही नोटबंदी, जीएसटी के छापों व मंदी की मार झेल रहे व्यापारियों के लिए आर्थिक व मानसिक रूप से एक और गहरी मार है। उमेश पाल अपहरण केस में माफिया अतीक अहमद को उम्र कैद की सजा मिलने के बाद अब अतीक के परिवार को एक और बड़ा झटका लगा है। मायावती की बहुजन समाज पार्टी ने अतीक की पत्नी शाइस्ता परवीन का टिकट काट दिया है। मायावती ने प्रयागराज में मेयर पद के लिए घोषित की गई शाइस्ता की उम्मीदवारी को रद्द कर दिया है। बहुजन समाज पार्टी शाइस्ता परवीन का टिकट काटकर अब प्रयागराज मेयर सीट के लिए पार्टी की ओर से नया उम्मीदवार घोषित करेगी। शाइस्ता का टिकट काटे जाने पर औपचारिक तौर पर 3 अप्रैल को प्रयागराज में ही ऐलान किया जाएगा। तो उधर वाराणसी में G20 को लेकर तैयारियां जोरों शोरों पर है। इसकी पहली बैठक 17 अप्रैल को होनी है, जिसके लिए नगर निगम और PWD की तरफ से कार्य प्रगति पर है। इसके साथ ही सड़कों के चौड़ीकरण का काम भी किया जा रहा है और शहर में साफ सफाई पर जोर दिया जा रहा है।
और G20 को लेकर हमारे सारे तैयारियां पूर्ण हो चुकी है। जो टेंडर वगैरह कंप्लीट हो गई है, वर्क ऑर्डर जारी हो गया है। उसका जो शहर का जो सुंदरीकरण है और जो अवस्थापना सुविधाएं हैं उसको अपग्रेड करने की जो काम फुल स्विंग में चल रहा है।
इसमें PWD, मुख्य रूप से PWD है जो सड़क को ठीक करा रहे हैं जहाँ जहाँ ज़रूरत है और जहाँ चौड़ीकरण की आवश्यकता हो वो पूरा वो करा रहे हैं।
तो वाराणसी के सारनाथ में अतिक्रमण हटाने के दौरान महिला की मौत के बाद ठेला पटरी व्यापारियों ने एडीएम सिटी को 3 सूत्रीय ज्ञापन सौंपा, जिसमें महिला की मौत के कारणों की जांच की बात कही गई। साथ ही पीड़ित परिवार को मुख्यमंत्री राहत कोष से उचित मुआवजा देने की मांग की गई।
नगर निगम की बर्बरता पूर्वक वहां से उसका स्टेट वेंडिंग हटा दिया गया, जिससे आहत होकर तत्कालीन रूप से उसकी मृत्यु हो गई थी। वहां सभी व्यापारी जब अपनी मांग पे अड़े हुए थे तब तत्काल प्रभाव से नगर आयुक्त महोदय शिपू गिरी जी वहां पे आए थे, जिन्होंने पूर्ण रूप से आश्वस्त किया था कि विधिक रूप से जो भी उचित से उचित कार्रवाई होगी वो की जाएगी। लेकिन पेपरों के माध्यम से ऐसी जानकारी हुई कि वो इन बातों से हीला हवाली करते हुए दिख रहे हैं। इसी मांग को लेके पुनः हम लोग जिलाधिकारी महोदय के पास आए थे। एडीएम सिटी महोदय को पत्र सौंपा गया है।
तो पीलीभीत में ईदगाह कांशीराम कॉलोनी में भोज का आयोजन किया गया। रामनवमी के अवसर पर 101 गरीब कन्याओं को भोज कराया गया। शहर के एक समाज सेवी ने 101 गरीब कन्याओं के लिए भोज का आयोजन किया। साथ ही सभी महिलाओं का सम्मान करने की अपील भी की।
में काशीराम आवास में 101 कन्याओं का भोज कराया है और ये हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देश अनुसार और हमारे प्रधानमंत्री जी के निर्देश अनुसार जो उन्होंने कन्या भोज कराया था, उस चीज़ को लेके हम लोगों के दिलों में बहुत सद्भावना है और हम लोग भी उनके कदमों पर चलना चाहते हैं और इसी प्रकार आगे भी हम चलते रहेंगे हम लोग, और ऐसे ही अपने धर्म के प्रति और अपने कर्म के प्रति।
वक्त हो चुका है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के उस पार खबरों का सिलसिला यूं ही चलता रहेगा। स्वागत है आप सभी का। ब्रेक के बाद नजर डालते हैं आगे की खबरों पर। पीलीभीत में पिता पर सामूहिक दुष्कर्म का मुकदमा दर्ज होने से खफा युवती ने थाने के सामने खुदकुशी करने का प्रयास किया। जानकारी के मुताबिक 25 दिनों पहले युवती के पिता समेत अन्य लोगों पर पुलिस ने गैंग रेप का मुकदमा दर्ज किया था, जिसमें युवती भी सह आरोपी थी। युवती की माने तो उसके पिता समेत बाकी लोगों पर झूठे रेप के मुकदमे में फंसाया गया है, जिससे प्रशासन होकर महिला ने थाने के सामने गला काटकर जान देने की कोशिश की, जिसके बाद जीआरपी पुलिस ने उसे जिला अस्पताल में भर्ती कराया, जहां उसका इलाज किया जा रहा है।
तीन लोग हैं, काजल ठाकुर, विमल महाजन, सुरेंद्र ठाकुर। और काजल ठाकुर के पिता सुरेंद्र ठाकुर और विमल महाजन काजल ठाकुर के दोस्त।
कहाँ रहते हैं ये लोग?
नौगमा पकड़िया पीलीभीत में रहते हैं।
किस तरीके का मुकदमा दर्ज कराया, क्या आरोप है इनके ऊपर?
इन्होंने मेरे साथ बलात्कार किया था और काजल ठाकुर ने मुझे फ़ोटो और वीडियो वायरल करने की धमकी दी थी और तमंचा भी दिखाया था।
किसने वीडियो बनाया?
काजल ठाकुर ने।
देखिए, असल में क्या है कि एक माँ काजल है, एक उसकी माँ है। ये जहर खाने के उपरांत हमारे यहाँ भर्ती हुई। इमरजेंसी में जो डॉक्टर थे उन्होंने विधिवत उनको भर्ती किया, प्राथमिक उपचार दिया। मैंने भी देखा, बच्ची थोड़ा सा बेचैनी घबराहट बता रही है। इसी के यहाँ उपचार देने के बाद अच्छे इलाज के लिए बाहर भी संदर्भित किया गया, गाड़ी की व्यवस्था कर दी गई।
तो प्रयागराज के गंगानगर में फाफामऊ पुल पर दो ट्रकों की जोरदार भिड़ंत हो गई। टक्कर इतनी जोरदार थी जिसमें एक ट्रक पुल के नीचे आ गिरा, जिसमें दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि दूसरा ट्रक पुल की रेलिंग में फंस गया। इस हादसे की चपेट में एक बाइक सवार भी आ गया, जिससे उसकी भी मौके पर ही मौत हो गई। वही हादसे की सूचना पर पहुंची पुलिस ने तीनों शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। सहारनपुर के थाना कुतुब शेर में दो महिलाओं में आपसी विवाद हो गया। विवाद इतना बढ़ गया कि नौबत मारपीट तक पहुंच गई। जानकारी के मुताबिक दोनों महिलाएं एक ही मोहल्ले की रहने वाली है, जिनका किसी बात को लेकर पड़ोसी के साथ विवाद हो गया। इस विवाद में एक महिला ने दूसरे के सिर पर ईंट से वार कर दिया, जिससे महिला बुरी तरह घायल हो गई। मारपीट का ये वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। उत्तर प्रदेश की तमाम खबरें देखने के लिए बने रहिए TNP News के साथ।